बिसम अल्लाहरमार रही अस्सलाम अलेकुम जियर कस्टमर्स अमीद करते हैं कि आप सब खारियत से होगे आज हम आपके रिलाएं है अलिफ का बहुत उप्सूरत और हसीन आर्टिकल जो कि बेटर दन ओरिजनल कॉलिटी पे बना हुआ है यह किस तरह से बेटर दन कॉलिटी पे बना है यह हम आपको दिखाते हैं इस वीडियो में कस्टमर्स सबसे पहले हम आपको दिखाएंगे इसका ट्राउजर जो कि यह रॉस सिल्क का है गोल्ड प्रिंटेड यह बहुत ही खुपसूरत और डिफरेंट सा ट्राउजर है यह आप देख सकते हैं इसके बाद हम आपको दिखाते हैं इसकी शर्ट का बैक पीस जो कि बहुत ही खुपसूरत सा है इसमें थ्रेड तिल्ला और ब्लीटर सिक्मेंस का काम यह आप देख सकते हैं थ्रेड तिल्ला और ब्लीटर सिक्मेंस बहुत ही नफीस सा यह काम यह है इसकी बैक अब दिखाते हैं आपको इसके दामन के एक्स्टेंशन्स जो के दो है और दोनों ही कंट्रास कलर में है यह इसका पहला दामन का बॉडर जिसमें त्रेड तिल्ला और विल्टर सीक्वेंस का ही काम है यह आप देख सकते हैं इसका एक बॉडर इसका एक बॉडर इसका दूसरा बॉडर जो के कंट्रास कलर में है आप देख सकते हैं इसके भी थ्रेड तिल्ला और लीटर सीक्वेंस काम है बहुती खुपसूरत सा यह मस्टर्ड कलर का है यह इसके बैक के दोनों बॉडर इसके बाद आपको दिखाते हैं शर्ट का फ्रंट पीस जो के इंतहाई नफीस थ्रेड तिल्ला ग्रीटर सीक्वेंस और हैंड इंबरिश्मेंट के साथ बना हुए यह आप देख सकते हैं इस वीडियो में यह है इसका फ्रंट पीस जिसमें त्रेड तिल्ला ग्रीटर सीक्वेंस पल्स का नहायती खुपसूरत और नफीस सा यह काम यह सारे कॉल्स इसके अंदर लगे मैं और यह इसकी खुपसूरत सी नेट लाइन है क्योंकि आप देख सकते हैं इंतहाई नफासद से बनाई गई है यह इसकी नेट लाइन साथ ही अब हम आपको इसके फ्रंट के दामन के एक्स्टेंशन भी दिखाएंगे फ्रंट के दामन के भी दो ही एक्स्टेंशन थे इसी तरह से फ्रंट के दामन के भी दो एक्स्टेंशन थे इसी तरह से फ्रंट के दामन के भी दो एक्स्टेंशन थे इसी तरह से फ्रंट क इसके अंदर फ्रंट में जो है पल्स का काम है बैक में पल्स नहीं लगाए गए थे यह मस्टरड कलर का उसी तरह से बॉर्डर है जो के बैक का था इसके बाद इसका दूसरा बॉर्डर जो के मरून कलर में है यह भी हैंड अम्बेलिश्मेंड के साथ है यह आप देख सकते हैं बहुत ही खुपसूरत सा यह काम फिर तिल्ला सीक्वेंस और पल्स यह इसका फ्रंट फ्रंट के दोनों दावन के एक्स्टेंशन्स इसके बाद हम आपको दिखाते हैं इसकी बहुत ही खुपसूरत सी स्लीवस स्लीवस भी पूरी हैं के साथ हैं आमने सामने स्लीवस हैं कोई जोड नहीं हैं इसमें भी पल्स का काम है थ्रंट, त्यलै, ग्लीतर सीक्वेंस और पल्स यह सब आप देख सकते हैं इसकी फिनिशिंग बहुत ही खुबसूरत सा यह काम अब इसके बाद आपको दिखाते हैं इसका हसीन जमीन दो मुख्तलिफ कंप्रास से बना तुपट्टा जो कि रेडी टू वेर है आपको इसमें कुछ भी करवाने के जरुवत नहीं इसमें भी थ्रेट तिला ग्लीटर सीक्मेंस का काम है यह प्यो वे बरीजेनेट पे बना हुआ है कट वर्क इसमें किया गया है यह आप देख सकते हैं कट वर्क दुपटा है बिल्कुल चारों तरफ से इसके कट वर्क काम बना हुआ है यह इसके पल्लू है जो के बहुत ही खुपसूरत से दो मुफ़त पलर से मिलकर बने हुआ हैं बाकी पूरे दुपटे पे इसके बूटियां है यह इसका दूसरा पल्लू है साथ ही माथवट्टी यह आप देख सकते हैं कट वर्क के साथ बहुत ही खुपसूरत साई दुपट्टा जैसे इस वीडियो में आपको दिखाया जा रहा है इंशाला ताला वैसे ही आपको डिलेवर होगा पॉलिटी पे कोई कंप्रमाइज नहीं होगा अब हम आपको इस पूरे सूट का ओवर व्यू दिखाते हैं यह है इसका फ्रंट फ्रंट के दोनों दामन एक्स्टेंशन्स आप देख सकते हैं इस पर खुपसूरत सा पल्स का काम यह इसका फ्रंट नेक लाइंग साथ ही इसकी स्लीज गोल्ड प्रिंटेट इसका ट्राउजर यह गोल्ड प्रिंटेट ट्राउजर था इसका और साथ ही इसका खुपसूरत सा खटवर्ग दुपट्टा इसके दोनों पल्लू बहुत ही खुपसूरत कलर कंप्रास से बने हुए अब इसके प्राइस हम आपको बताते हैं इसके प्राइस है तो लाइक और शेयर जरूर करें आप जाहें तो हमारी फेस्बुट मेसेंजर या हमारी वेबसाइट या फिर वोट्सप पे राप्ता कर सकते हैं मजीद आर्टिकल्स के लिए बहुत जल्द आपके खुपनत में दुबारा हाजर होंगे तब तक के लिए अजाज़त दें अल्ला हाफिस अस्सलाम अलेके